My dear I S P C S aspirant मैं Dr Anand Pradikshit हूँ रिटायर्ड असिस्टेंट कमिश्नर आप आई एस पी सी एस की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आपको एक बहुत काम की नेक सलाह देना चाहता हूँ। आपके घर के बुज़ुर्गों जैसा हूँ, दादा नाना की तरह हूँ। सिक्सटी नाइन ईयर्स का हूँ तो ये पदवी तो मिल ही जाती है अपने आप। बेटा, मैं एक सलाह देना चाहता हूँ कि आपने विद्यार्थी के पंच लक्षण पढ़े हैं? पढ़े हैं ना? स्वल्पाहारी, गृह त्यागी वगैरह वगैरह। पाँच लक्षण आपने पढ़े हैं। काक चेष्टा, बको ध्यानम, ये सब पढ़े हैं। मैं यहाँ पर आपसे बात कर रहा हूँ गृह त्यागी की। गृह त्यागने का मतलब बेटा ये नहीं है कि घर छोड़कर कहीं चले जाओ। आप लोग सोचते हैं दिल्ली चले जाएँगे तो सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं, ज़रूरी नहीं है। दिल्ली में मेरे ख्याल से तो जाने कितने लाख लोग जो हैं तमाम मोहल्लों में, तमाम लोकेलिटीज़ में पड़े हुए हैं और सेलेक्ट नहीं हो रहे हैं, कई कई साल हो गए। अगर दिल्ली जाना ही सेलेक्ट होने की गारंटी होता तो वो सेलेक्ट हो गए होते। भाई दसियों लाख लोग हर साल बैठते हैं एग्ज़ाम में, वैकेंसी पाँच छः सौ आती हैं, उतने ही तो सेलेक्ट होंगे। गृह त्यागी का अर्थ बेटा यह है कि घर में रहते हुए भी आप घर से विमुक्त हों। घर में रहते हुए घर से विमुक्त हों, यानी घरेलू बातों में इंटरफियर न करें। पिताजी में और बड़े भैया में कहासुनी हो जाए तो आप बीच में न पड़ें। घर में रिश्तेदार आते हैं, पंचायत करते हैं तमाम सारी, उस पंचायत में आप ना पड़ें। रिश्तेदारों का तो काम ही यही है। और जब आप सेलेक्ट नहीं होंगे तो आपको ताने भी मारेंगे, वैसे आपको पढ़ने नहीं देंगे, आपके कमरे में आ धमकेंगे, क्या पढ़ रहे हो पूछेंगे, पढ़ने में हज़ार तरह का डिस्टर्बेंस करेंगे, कितने बार प्री दे चुके हो, कितने बार मेंस दे, दुनिया की बातें पूछेंगे, फिर कहेंगे होता थोड़ी है किसी का, अरे बड़ा कठिन एग्जाम है, अरे बीएड कर लेते अब तक टीचर हो गए होते, ऐसी बातें करके आपको डिमोरलाइज करेंगे। तो गृह त्यागी का अर्थ यह है कि घर और घर से रिलेटेड जो रिलेटिव्स हैं, रिश्तेदार हैं, डिमोरलाइज करने वाले लोग, अच्छे रिश्तेदार भी होते हैं नो डाउट, लेकिन जो डिमोरलाइज करने वाले लोग हैं उनसे आप दूर रहें।
ग्रह को त्यागना यानी ग्रह के आकर्षण को त्यागना। घर की पंचायत में नहीं बैठना है, रिश्तेदारों की पंचायत में नहीं बैठना है, आपको इन चर्चाओं में भाग नहीं लेना है, असंपृक्त रहना है, अनटच्ड रहना है, अनअटैच्ड रहना है। सीधी बात यह, आप अपने कमरे में पढ़ते रहिए तो कोई आपसे कहेगा ही नहीं। कोई ज़बरदस्ती आपके कमरे में आ धमके तो अपने कमरे में बड़ा बड़ा ये लिख के ज़रूर लगाएँ, समय बहुत कीमती है, कृपया मेरे समय का ध्यान रखें। मैं अपने समय का बहुत ध्यान रखता हूँ, समय बहुत कीमती है। आज अगर समय चला गया तो फिर कल नहीं मिलेगा। ऐसे वाक्य लिखें जिससे आने वाला खुद ही हतोत्साहित होकर जल्दी से जल्दी भाग जाए। समय कम है, लिख के लगाइए, समय कम है और पढ़ना बहुत है, ऐसी बातें लिख के लगाइए। लेकिन बेटा ये बातें तब शोभा देंगी अगर आप पढ़ते दिखेंगे। घर वाले भी आपकी बात को तभी वैल्यू देंगे, तभी मान्यता देंगे अगर आप पढ़ते दिखेंगे। अगर आप पढ़ते दिखेंगे ही नहीं तो घर वाले कहेंगे पोस्टर लगाने में तो बड़ा माहिर है, पढ़ते तो दिखता नहीं। पढ़ते दिखें, याद करते हुए दिखें, कई चीज़ें रटनी भी पड़ती हैं तो रटते हुए भी दिखें। आपके कमरे में चार्ट होने चाहिए, ग्राफ होने चाहिए, मैप होने चाहिए, यूपी का, इंडिया का, वर्ल्ड का मैप होना चाहिए, पॉलिटिकल मैप कम से कम होना चाहिए, और ग्लोब होना चाहिए, और बहुत सारी पुस्तकें होनी चाहिए, नोट्स होने चाहिए, रजिस्टर होने चाहिए, कॉपी कलम पेंसिल होने चाहिए। ये सब चीज़ें आपके कमरे में होनी चाहिए। टेबल पर यथास्थान सब लगी हो, पढ़ने की कुर्सी हो। ये नहीं कि बेड पर लेट के रजाई में घुस के पढ़ रहे हैं, ये कोई पढ़ाई नहीं होती, कभी सेलेक्ट नहीं होंगे। अगर आप रजाई में घुस के पढ़ते हैं तो सेलेक्ट नहीं होंगे। आपको मेज़ कुर्सी पर पढ़ना पड़ेगा। इनर पहनिए, अंतर्वस्त्र पहनिए, गर्म कपड़े पहनिए। कहिए ठंड बहुत है, रजाई में घुस के ठंड बहुत है तो क्या हुआ, मैं वीडियो बनाता हूँ तो मैं रजाई में घुस के नहीं बनाता। बाकायदा मैं पूरा मेज़ कुर्सी और पूरा सेटअप मैंने बना रखा है। वो तो आजकल मैं इस तरह वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि मैं चैन से बना सकूँ वीडियो, मुझे अपने मुख मुद्रा की चिंता न रहे कि मुंह कैसा बन रहा है, कैसा नहीं बन रहा है। ज़रूरत क्या है, एक एक फ़ोटो लगी हुई है, उतना ही काफ़ी है। आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पढ़ते हुए दिखें, अपने पेरेंट्स को पढ़ते हुए नज़र आएँ, तब वो आप में विश्वास करेंगे। आपके अंदर तब उन्हें विश्वास होगा। आपको वो फालतू काम नहीं सौंपेंगे कि बेटा बिजली का बिल जमा कराओ, बेटा फलाना कर आओ, आटा चक्की से आटा ले आओ, बेटा सब्जी ले आओ। जब आपको वो फालतू देखेंगे, यारों दोस्तों के साथ घूमते देखेंगे, आपका दोस्त आके बैठा है दो घंटे से चाट रहा है दिमाग आपका, और उसके साथ में गप्पे मारते हुए देखेंगे, तो वो आपको दस काम भी बताएंगे। फिर बाद में जब आप सेलेक्ट नहीं होंगे, क्वालिफाई नहीं करेंगे, तो आप उन्हें दोष देंगे कि मेरे माता पिता ध्यान ही नहीं रखते, मुझे घर के काम बताते रहते हैं। कारण क्या है? घर के काम इसलिए बताते रहते हैं, जब आप पढ़ते दिखते ही नहीं हैं तो फिर वो घर के काम आपको बताएँगे ही बताएँगे। मेरे पिता ने मुझे कभी घर के काम नहीं बताए, इसलिए नहीं बताए कि मैं हमेशा पढ़ता था। Always I was studying and studying and studying बराबर मैं पढ़ता था। मेरी तो छुट्टी भी पढ़ने में बीतती थी, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने में बीतती थी। तो बेटा, पढ़ने में मन लगाइए, बिना पढ़े सिलेक्शन नहीं होगा। दिल्ली जाने से सिलेक्शन नहीं होता है, कोचिंग पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होता है। सिलेक्शन होता है जी जान लगाकर मेहनत करने से, पढ़ने से। हाथ पैर सब सिकोड़ के एक जगह बैठ जाना और बैठ के पढ़ के डाल देना। ज़्यादा से ज़्यादा आज मुझे पूरे चैप्टर ख़त्म करने हैं, ये चैप्टर मुझे आज ख़त्म कर डालना है। अभी मैंने डेढ़ साल से नए बैच की तैयारी की, नया बैच लॉन्च किया, यही वाला जिसके लिए अभी आजकल मैं वीडियो बना रहा हूँ, पीएस बैच। इस बैच के लिए मैंने डेढ़ साल 56 किताबें मैंने खरीदी, सारी पढ़ डाली और पूरी तरह लगभग याद भी हो गई। और वो सारा का सारा करने के बाद तब मैंने ये बैच लॉन्च किया मात्र दस हज़ार नौ सौ रुपये का। इसके अंदर इतना मैटर मैं दे रहा हूँ, इतना अधिक मैटर मैं दे रहा हूँ जिसकी कोई सीमा नहीं है। एक्चुअली मेरा टारगेट था इसको फोर्टी नाइन थाउजेंड का लॉन्च करने का, लेकिन मैंने कहा कि बच्चे अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, स्टार्टिंग में इसकी फ़ीस टेन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रखेंगे, जो बच्चे लाभ उठा सकेंगे वो उठा लेंगे, जो नहीं उठा पाएंगे वो ज़्यादा फीस देंगे आगे जाके। जैसे पहले मेरा फाउंडेशन बैच था ग्यारह हज़ार का था और बाद में वो foundation batch thirty nine thousand का हुआ, तो थर्टी नाइन में बिका और बड़े आराम से बिका, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अर्ली वालों को बहुत सुविधा मिल गई कि उन्हें ग्यारह हज़ार मिल गया। तो वही बात है, अभी भी ये बैच जो है नौ दस हज़ार नौ सौ रुपये का, और जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है मेरे जो किसी न किसी बैच में, उनके लिए एक हज़ार का डिस्काउंट और रखा मैंने। लेकिन मैंने इसके लिए कितनी मेहनत की है, कितनी तैयारी की है, और रोज़ वीडियो बना रहा हूँ, फ्रेश वीडियो बना रहा हूँ, बिल्कुल नए वीडियो बना रहा हूँ, और एक साल का बैच मैंने ये लॉन्च किया। जानकारी आप ले सकते हैं nine five four zero four nine seven four one five पर, व्हाट्सएप पर। बहरहाल आपके लिए मेरा निर्देश ये है, मेरा कहना ये है कि जी जान लगा के पढ़िए, जितना जी जान लगा सके। जब मैं 69 की उम्र में इतना पढ़ सकता हूँ कि मैं डेढ़ साल में 56 किताबें सारी पढ़ सकता हूँ, ख़त्म कर सकता हूँ, मोटी मोटी किताबें, और उनको याद कर सकता हूँ, बहुत सारी चीज़ें मैंने याद की हैं, तो फिर आप क्यों नहीं कर सकते? आप तो बेटा युवा हैं अभी, आप तो बहुत कुछ कर सकते हैं। कहते हैं जहाँ पैर मार दे वहीं पानी निकल आए। जैसे अर्जुन का था कि तीर मारा और वहीं पर श्रोता फूट पड़ा, एकदम से जलधारा निकल पड़ी। ऐसे ही युवाओं की होती है, युवाओं की ऊर्जा कितनी ज़बरदस्त होती है। इस ऊर्जा के सहारे आप बिना किसी कोचिंग के, बिना किसी बैच के भी सिलेक्शन ले सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। मैं तो मार्गदर्शन के लिए बनाता हूँ बैचेस अपने, और मैं अपने सारे बैचेस में, अब तो बारह बैच हो गए, स्टूडेंट्स को सेल्फ पढ़ना भी सिखाता हूँ, क्योंकि जब बैच खत्म हो जाएगा तब तो मैं फिर वो सूना सूना लगेगा कि अब गुरुजी तो पढ़ा नहीं रहे, बैच तो ख़त्म हो गया, अब मैं क्या करूँ, इतनी जल्दी रिजल्ट तो आ नहीं जाएगा, साल भर का बैच होगा, सवा साल का बैच होगा, बस। तो फिर आपको सेल्फ पढ़ना है और मुझसे हमेशा कनेक्टेड रहना व्हाट्सएप के थ्रू। जो लोग मेरे पेड बैच में पढ़ते हैं उनके लिए व्हाट्सएप पर कुछ भी पूछने की अनुमति सदैव रहती है, लाइफ लॉन्ग बराबर रहती है। तो आफ्टर ऑल ये सोचिए कि आप कुछ भी कर सकते हैं और वो कुछ भी आप अगर नहीं कर रहे हैं बेटा तो दोष किसी को मत दीजिए, दोष आप ही का है। इसलिए कुछ भी कर डालिए लेकिन सिलेक्ट होइए। सिलेक्ट हो जाएंगे, सारे जीवन की जितनी भी कठिनाइयां हैं दूर हो जाएंगी, सारी जितनी दिक्कतें हैं दूर हो जाएंगी, आप समाज में बहुत ऊंचे स्थान पे आ जाएंगे। एक आम आदमी को जो लाइनों में लगना पड़ता है, जगह जगह कोई उसकी सुनता नहीं है, सरकारी विभागों में उसको कितने चक्कर काटने पड़ते हैं, कितनी लंबी लंबी लाइनें लगानी पड़ती हैं, कोई अधिकारी कोई कर्मचारी उसकी बात नहीं सुनता है, ये सब स्थितियां समाप्त हो जाएंगी, आप प्रायोरिटी पर रहेंगे। मैं एक वीडियो में ये भी बताऊंगा कि जब मैं अधिकारी बना तो मुझे क्या-क्या सुविधाएं प्राप्त हुई, ये भी मैं वीडियो बनाऊंगा। तो आज इस वीडियो में इतना ही। मेहनत करिए, जी जान लगा दीजिए और करके दिखा दीजिए कि देखो मैं कर सकता हूँ।